दोस्तों, सुबह के 10 बजे हुए थे और भारत में सूचना आती है कि Narendra Modi Ladakh पहुँचे गए हैं। दोस्तों, सभी मीडिया कवरेज शुरू हो जाता है कि प्रधानमंत्री Ladakh में जाकर क्या कहेंगे। ये वास्तव में एक ऐसी बात है क्योंकि शुक्रवार को जाने का कार्यक्रम राज राजनाथ सिंह का था, लेकिन अचानक वो कार्यक्रम टला और मोदी जी ने राजनाथ सिंह को रोककर खुद ही Ladakh जाने का फैसला किया। Ladakh जाने का फैसला एक कूटनीतिक रणनीति और एक आक्रामक रणनीति का भी एक नज़रिया माना जा रहा है, क्योंकि नेशनल, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस बात का पुख्ता प्रमाण मिलेगा कि चीन से हमारी आर्मी या हमारी जो सेना है वो किस तरह से लड़ेगी, किस तरह की स्ट्रेटजी रहेगी। Narendra Modi का आज जाना चीन से अगर युद्ध होता है तो उसकी तैयारियों का जायज़ा लेना था और चीन को एक सख्त संदेश देना था। तो इसकी शुरुआत हुई और सुबह ही Narendra Modi ने थल सेना अध्यक्ष नरवणे और सीडीएस Bipin Rawat के साथ Ladakh की उड़ान भरी। Ladakh में सेना को उत्साह बढ़ाने के लिए, दुश्मन को सख्त संदेश देने के लिए Narendra Modi का जाना हुआ, जहां पर वे जवानों से मिले। तीनों, दोनों सेनाओं के, तीन सेनाओं के जवान थे, जहां पर थल सेना, वायु सेना और आईटीबीपी के जवान भी शामिल हुए। इन जवानों को Narendra Modi ने संबोधित भी किया, उत्साहवर्धन किया और दुश्मन जो चालें चल रहा है उसके बारे में भी बताया। इसके अलावा 15 जून को जो झड़प हुई थी, जिसमें कि 20 भारतीय सोल्जर मारे गए थे, Narendra Modi ने खुद जाकर उन सैनिकों से बात की, उन सैनिकों का हालचाल जाना। वास्तव में एक, यदि आपके सेना सेना को वाकई में फ़ख्र होता है, सेना पर हमें फ़ख्र होता है कि 15 जून को उन्होंने लगभग 40 सैनिकों को मारा। और मोदी जी खुद आ, मोदी जी ने खुद अपने संदेश में कहा कि हम मार कर लौटे हैं, हमें इन सैनिकों ने जो किया है उस पर गर्व होने वाली बात है। मोदी जी ने इन्हें सख्त, मोदी जी ने जो दुश्मन है उसे सख्त संदेश दिया कि भारत किसी से डरने वाला नहीं है। मोदी जी ने आज दौरे में जितनी भी युद्ध की लेकर जो तैयारियां हैं उनके बारे में आ, दो थल सेना अध्यक्ष और Bipin Rawat जी ने उन्होंने स्पष्ट किया। इसके अलावा सेना के तमाम तरह के कमांडर्स जो पिछले दिनों कुछ दिन से कॉन्फ्रेंस हुई है उसके बारे में भी मोदी जी ने आ, देखा यहाँ पर कि किस तरह से हमारी सेना स्ट्रेटजी बना रही है अगर युद्ध की नीति आती है तो। दोस्तों, पिछले 30 या 40 सालों में कोई भी ऐसा प्रधानमंत्री नहीं है जो कि युद्ध भूमि पर गया हो। इंदिरा गांधी आखिर में थी जबकि पाकिस्तान से युद्ध हुआ था, तब वे Ladakh के दौरे पर गई थी। और ये दूसरा मौका है जबकि सीमा पर युद्धबंदी एक तरह से युद्ध स्तर पर तैयारी चल रही है और Narendra Modi सेना का उत्साह बढ़ाने के लिए नीमू पर गए और जो कि galwan रिवर से ज़्यादा दूर नहीं है। और ये जो चीन, चीनी जो दुश्मन है उनको ये वास्तव में सत, डर सताने लगा है कि अगर प्रधानमंत्री यहाँ रहे तो कुछ ना कुछ सर्जिकल स्ट्राइक कर सकते हैं, जैसे digital strike उन्होंने 59 चीनी ऐप्स को बंद कर कर की है। तो चाइना के खिलाफ एक तरफ से ऐसे वार भारत ने छेड़ दिया है कि भारत ने कहा कि galwan घाटी हमारी है और यहाँ पर किसी भी तरह का चाइनीज़ हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। विस्तार नीति जो है वो ख़त्म हो चुकी है। आज पीएम ने साफ-साफ चीन को एक सख्त संदेश दिया कि विस्तारवाद का युग खत्म हो चुका है। अब भारत भी बासठ वाला भारत नहीं है। भारत ने हर क्षेत्र में, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र हो, रक्षा क्षेत्र हो या सामाजिक क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में अपना डंका विश्व भर में बजवाया है और कहीं ना कहीं ये चीन को एक कड़ा संदेश देने के लिए दिया। विस्तारवाद का युग खत्म हो चुका है, ये युग विकास का है। विस्तारवादी ताकतें या तो लुप्त हो जाएंगी या इन्हें वापस लौटना पड़ेगा। PM Modi ने सख्त संदेश दिया। इसके अलावा जवानों को काफ़ी मोटिवेट किया, जो galwan घाटी में मारे गए उन शहीदों को भी नमन किया। तो प्रधानमंत्री का निश्चित रूप से सख्त संदेश पाकिस्तान और चीन जैसी ताकतों को एक करारा जवाब है कि अगर युद्ध होता है तो भारत पीछे नहीं हटेगा। और ये विश्व की मीडिया के लिए भी एक इंटरेस्टिंग खबर होगी आज की, जिस तरह से PM Modi सीधे युद्ध के मोर्चे पर पहुंच गए हैं।